नमस्कार, Knowledge Point में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको 15 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, BiharPolice, SSC, Railway जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। ये सवाल इतिहास, राजनीति विज्ञान, Current Affairs, भूगोल और विज्ञान से जुड़े होंगे। तो आइए देखते हैं आप कितने सवालों के सही सही जवाब दे पाते हैं। सवाल नंबर 1, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? ए बाबू अमर सिंह ने, बी हरे कृष्ण सिंह ने, सी कुंवर सिंह ने, डी राजा शहजादा सिंह ने। इसका सही जवाब है सी कुंवर सिंह ने। सवाल नंबर 2, बिहार पर बख्तियार खिलजी के हमले का पहला विवरण कहाँ से प्राप्त हुआ था? ए तारीख ई हिंद से, बी तबकात ई नासिरी से, सी ताज उल मासीर से, डी तारीख ई मुबारक शाही से। इसका सही जवाब है बी तबकात ई नासिरी से। सवाल नंबर 3, इनमें से बिहार का कौन सा जिला नेपाल के साथ अपनी सीमा को साझा नहीं करता है? A Madhubani, B Kishanganj, C Sitamarhi, D Purnia. इसका सही जवाब है डी पूर्णिया। सवाल नंबर 4, सती प्रथा को गैरकानूनी किसने घोषित किया था? ए वारेन हेस्टिंग्स ने, बी विलियम बेंटिक ने, सी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, डी लॉर्ड कर्जन ने। इसका सही जवाब है बी विलियम बेंटिक ने। सवाल नंबर 5, स्वामी सहजानंद सवाल नंबर 5, स्वामी सहजानंद सरस्वती ने जिस पत्रिका का प्रकाशन किया उसका नाम इनमें से क्या था? ए जनक्रांति, बी हुंकार, सी कृषक समाचार, डी विद्रोही। इसका सही जवाब है बी हुंकार। सवाल नंबर 6, 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? A Assam, B Kerala, C Punjab, D Bengal. इसका सही जवाब है बी केरल। सवाल नंबर 7, पंचायती राज प्रणाली किस सूची में है? ए संघ सूची, बी राज्य सूची, सी समवर्ती सूची, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है बी राज्य सूची। सवाल नंबर 8, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? ए राष्ट्रपति, बी उपराष्ट्रपति, सी भारत के मुख्य न्यायाधीश, डी प्रधानमंत्री। इसका सही जवाब है बी उपराष्ट्रपति। सवाल नंबर 9, केंद्र सरकार में उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी इनमें से कौन है? ए भारत का महान्यायवादी, बी मंत्रिमंडल सचिव, सी गृह सचिव, डी वित्त सचिव। इसका सही जवाब है बी मंत्रिमंडल सचिव। सवाल नंबर 10, जीवाणु की खोज किसने की थी? A Fleming, B Lembl, C Teman, D Leeuwenhoek.
इसका सही जवाब है डी ल्यूवेनहॉक। सवाल नंबर ग्यारह, सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? A sodium, B calcium, C iron, D potassium. इसका सही जवाब है ए सोडियम। सवाल नंबर बारह, हाल ही में किस देश के प्रशासन ने लंबे समय से प्रतीक्षित अपनी इंडो पैसिफिक रणनीति की घोषणा की है? ए नेपाल, बी रूस, सी अमेरिका, डी जापान। इसका सही जवाब है सी अमेरिका। सवाल नंबर तेरह, रूस और किस देश के बीच बढ़ते तनाव को देखते हुए भारतीय दूतावास ने भारतीय नागरिकों के लिए एडवाइजरी जारी की है? A Ukraine, B Nepal, C चीन, डी अमेरिका। इसका सही जवाब है ए यूक्रेन। सवाल नंबर चौदह, भारत में अधिकतम गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है? A Haryana, B Punjab, C Bihar, D Uttar Pradesh. इसका सही जवाब है डी उत्तर प्रदेश। सवाल नंबर पंद्रह, टकला मकान मरुस्थल किस देश में स्थित है? A Kazakhstan, B Turkmenistan, C Uzbekistan, D चीन। इसका सही जवाब है डी चीन। पिछले सेट में हमारे जिन दर्शकों ने सबसे ज्यादा सवालों के सही जवाब दिए उनके नाम है Bunty Chaurasia, Roshan education centre, Sunny, Ramdev Kumar, Sugandh Sharma, N K Raj Thakur, Ramdev Kumar, Prabhat Kumar, Narendra Kumar, Rustam Kumar Jha, Jitendra, Nandlal Raj Gupta, Saurabh Mishra, Bharti Kumar. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे इस सेट में आप कितने सवालों के सही जवाब दे सके हैं हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। सबसे ज्यादा सही जवाब देने वालों का नाम हम अपने अगले वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। साथ ही आपको हमारी यह सीरीज फायदेमंद लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें ताकि ये अन्य अभ्यर्थियों के भी काम आ सके। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।